थ्री टू वन शुरू। किसी व्यक्ति के स्वयं के साक्षात्कार न होने को दो तरह से समझा जा सकता है विराम। पहले तो इस तरह के व्यक्ति स्वयं को समझ नहीं रहे हैं विराम। वे सक्रिय हैं और पर्याप्त कार्य कर रहे हैं, लेकिन स्वयं के बारे में कभी सोचते ही नहीं हैं अथवा वे अपनी क्षमताओं एवं सीमाओं से अवगत नहीं है विराम। इसलिए अपनी धुन में, अपनी दिशा में घूम रहे हैं विराम। पैरा। हिंदी सिनेमा, जिसे बॉलीवुड के नाम से भी जाना जाता है, हिंदी भाषा में फ़िल्म बनाने का उद्योग है विराम। बॉलीवुड का नाम अंग्रेज़ी सिनेमा उद्योग हॉलीवुड के तर्ज पर रखा गया है विराम। हिंदी फ़िल्म उद्योग मुख्यतः मुंबई शहर में बसा है विराम। ये फ़िल्में हिंदुस्तान, पाकिस्तान और दुनिया के कई देशों के लोगों के दिलों की धड़कन हैं। हर फ़िल्म में कई संगीतमय गाने होते हैं। फ़िल्मों में हिंदुस्तानी शैली का चलन है विराम। हिंदी और उर्दू विदिन ब्रैकेट खड़ी बोली के साथ साथ अवधी, बम्बईया हिंदी, भोजपुरी, राजस्थानी जैसी बोलियाँ भी संवाद और गानों में उपयुक्त होती हैं विराम। प्यार, देशभक्ति, परिवार, अपराध, भय इत्यादि मुख्य विषय होते हैं विराम। ज़्यादातर गाने उर्दू शायरी पर आधारित होते हैं विराम। भारत में सबसे बड़ी फ़िल्म निर्माताओं में से शुद्ध बॉक्स ऑफ़िस राजस्व का तैंतालीस प्रतिशत का प्रतिनिधित्व करता है, जबकि तमिल और तेलुगु सिनेमा छत्तीस प्रतिशत का प्रतिनिधित्व करते हैं विराम। बॉलीवुड भी दुनिया में फ़िल्म निर्माण के सबसे बड़े केंद्रों में से एक है विराम। पैरा।
राजस्थानी भाषा राजस्थान में बोले जाने वाली भाषाओं को कहा जाता है। राजस्थानी भाषाएँ भारत में लगभग नौ करोड़ लोगों के द्वारा बोली जाती हैं। विराम। इस भाषा समूह की सर्वाधिक बड़ी बोली मारवाड़ी है, जो लगभग चार दशमलव पाँच से पाँच करोड़ द्वारा लोगों द्वारा बोली जाती है। विराम। हिंदी, ब्रजभाषा, मेवाती, मारवाड़ी, शेखावटी, हाड़ौती कई भाषाओं के मिश्रित झुंड को राजस्थानी भाषा का नाम दिया गया। विराम। इसे वर्तमान में देवनागरी में लिखा जाता है। विराम। इन भाषाओं में विपुल मात्रा में लोकगीत, संगीत, नृत्य, नाटक, कथा, कहानी आदि उपलब्ध हैं। विराम। इन भाषाओं को सरकारी मान्यता प्राप्त नहीं है। विराम पैरा। इसी प्रयास हेतु कवि सुखवीर सिंह कविया का गीत मायड़ बोली एक प्रति गीत, एक प्रेरक गीत के रूप में है, जो राजस्थानी भाषाओं की महत्ता बताता है और ज़्यादा से ज़्यादा राजस्थानी भाषाएँ बोलने हेतु प्रेरित करता है। मीठो गुड़ मिश्री मीठी, मीठी जेडी खांड, मीठी बोली मायड़ी और मीठो राजस्थान। विराम पैरा। भारतीय इतिहास के ऐसे कई रहस्य उजागर होना अभी बाकी है, जो इतिहास में नहीं पढ़ाए जाते या कि जिनके बारे में इतिहासकारों में मतभेद हैं। विराम। भारतीय इतिहास के शुरुआत को सिंधु घाटी की सभ्यता या फिर बौद्ध से जोड़कर नहीं देखा जा सकता। विराम। कुछ इतिहासकार इसे सिकंदर के भारत के आगमन से जोड़कर देखते हैं। पूर्ण विराम।